लोकसभा चुनाव के पहले चरण में महाराश्ट्र की पाच सीटों पर मतदान हो चुका है दूसरे चरण की वोटिंग से पहले शिपसेना अध्यक्ष उद्दफ ठाकरे के करीबी सयोगी मिलिंद नारवेरकर को लेकर चर्चाय चल रही थी वो मुख्यमंत्र एकनाचिंदे क संपर्क में है और मुंबय के एक सीट से लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं इस पर अब मुख्यमंत्र एकनाचिंदे ने सपश्ट किया है कि मिलिंद नारवेरकर न तो उनके संपर्क में ARE और नहीं उन्होंने उन्हें किसी भी सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने का प्रस्ताव दिया है लोकसभा चुनाव के पहले चरण में महाराष्ट्र की पाच सीटों पर मतदान हो चुका है दूसरे चरण की वोटिंग से पहले शिपसेना अध्यक्ष उद्दफ ठाकरे के करीबी सयोगी मिलिंद नारवेरकर को लेकर चर्चाय चल रही थी वो मुख्यमंत्र एकनाव चुनाव के संपर्क में है और मुंबई के एक सीट से लोकसभा चुनाव लड़ सकते है इस पर अब मुख्यमंत्र एकनाव चुनाव चुनाव के पहले चरण में महाराष्ट्र की पाच सीटों पर मतदान हो चुका है और मुंबई के एक सीट से लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं इस पर अब मुख्यमंत्र एकनाव चुनाव चुनाव लड़ सकते हैं